आज राम लक्ष्मण परशुराम संवाद का दूसरा भाग। यदि आपने अभी तक पहला भाग न देखा हो तो कृपया पहले उसे देख ले, अन्यथा आपकी पाठ्यपुस्तक में भ्रंग हो जाएगा, समझ में भी नहीं आएगी बात। चलिए आज देखते हैं। लखन कहा हंसी हमरे जाना, सुनहु देव सब धनुष समाना। कल के प्रसंग में लक्ष्मण जी जिस समय भगवान राम से परशुराम जी की वार्ता हो रही थी और परशुराम जी ने ये कहा कि सो बिलगाऊ बिहाई समाजा, न त मारे जई हैं सब राजा। वो अलग हो जाए जिस धनुष तोड़ा है, अन्यथा सारे राजा दंड के भागीदार होंगे। दंड के भागीदार ही नहीं, उनका वध हो जाएगा, मारे जई हैं सब राजा। इस बात को सुनकर लक्ष्मण जी मुस्कुराए थे। सुनि मुनि बचन लखन मुस्काने। लक्ष्मण जी मुस्कुराए और मुस्कुरा करके उन्होंने तमाम वार्ता शुरू कर दी। परशुराम क्रोध में आ गए। कल का अंतिम पंक्तियों का दोहा था, रे नृप बालक काल बस बोलत तो ही न संभार, धनु ही सम त्रिपुरार धन विदित सकल संसार। परशुराम जी क्रोधित होकर कहते हैं, हे मूर्ख बालक, हे राजा के पुत्र राजकुमार, ऐसा लगता है मृत्यु तेरे निकट आ गई है, तू अपनी वाणी को, रसना को संभाल कर नहीं बोल रहा है। लक्ष्मण के कहने पर मैंने क्या नहीं बोला? उन्होंने कहा तुमने धनुष, भगवान शंकर के उस धनुष की तुलना अपने बचपन की तमाम धनुषों से कर दी। सारा संसार जानता है कि वो धनुष शिव का कितना विशाल, कितना महान है, और तुम्हारे वो धनुष, उसकी कोई औकात नहीं है। पहले लक्ष्मण मुस्कुरा के उठे थे, अब लक्ष्मण जी लखन कहा हंसी, अब हंस करके कहने लगे। कितनी सुंदर नीति है, यही राजनीति है। सामने वाला जब क्रोधित हो तो हमें क्रोधित नहीं होना चाहिए। जलती हुई आग में घी नहीं डालना चाहिए, या कहीं आग लगी है यहां भी दूर वे आग नहीं लगानी चाहिए। आग को शांत करने के लिए ठंडा पानी चाहिए। लक्ष्मण ने पहले मुस्कुराए और अब हंसने लगे, माने उनके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा। सामने वाला अपने आप हतोत्साहित न हो जाएगा।
लखन कहा हँसी, जब उन्होंने कहा तुमने सारे धनुष उस धनुष की तुलना कर दी, तो लक्ष्मण ने हंस करके कहा, लखन ने कहा हँसी हमरे जाना। लक्ष्मण बोले, हे परशुराम जी, मैं तो ये जानता हूं, मेरी अपनी बुद्धि के अनुसार, मेरी मान्यता के अनुसार हमने अपने जीवन में एक बात सीखी है, सुनहु देव सब धनुष समाना। हे देव, हे ऋषिवर, हे महर्षि, हे परशुधर, सुनहु देव सब धनुष समाना। अरे हमारी निगाह में हम क्षत्रिय हैं, हम वीर हैं, सारे धनुष समान हैं। धनुष का काम शिकार करना है, धनुष का काम तीर चलाना है, और धनुष से निकला हुआ तीर गंतव्य तक पहुंचना चाहिए, इससे अधिक मैं कुछ नहीं जानता। लखन कहा हंसी, हंस करके कह दिया इस बात को, सब धनुष समाना। इससे बड़ी बात और समानता की कहां से होगी, सोचिए जरा। एक बार लोकसभा में अटल जी बोल रहे थे, किसी मंदिर की बात थी शंकर जी के, शंकर जी का वो नाम न लेकर के उन दूसरा नाम ले लिया, विपक्षी तमाम बोलने लगे वो नहीं, वहां पर वो मंदिर है। अटल जी ने कहा था हमें सारी जगह एक ही नाथ दिखाई पड़ते हैं। यही तो मनुष्य की धारणा होनी चाहिए। बड़ी सुंदर बात कही, लखन कहा हंसी हमरे जाना, अरे सुनो देव सब धनुष समाना, हमारी निगाह में सारे धनुष बराबर हैं। का क्षति लाभ जून धनु तोरे, जरा समझिएगा, बोले का क्षति लाभ, अरे क्या क्षति माने नुकसान, ये मैंने कहा था, यह अवधि में लिखा है, क्षति माने टूट फूट नुकसान। का क्षति, क्या नुकसान हो गया, क्या हानि हो गई, या, या क्या लाभ हो गया? न धनुष के टूटने से न कोई नुकसान है, न कोई फायदा है, न लाभ है, न हानि है। का क्षति लाभ, अरे जून धनु तोरे, यहां शब्द जून आया है। हमारे तमाम विद्यार्थी जून का मतलब मई जून न लगा लीजिएगा, जून का मतलब यहां पर जो वास्तविक शब्द है, जो तत्सम शब्द है, वो जीर्ण है। जीर्ण माने होता है पुराना। जीर्ण से जीन, जीन से भाषा में जब कोई कवि कविता बनाता है तो शब्दों की मात्रा और शब्द क्या वर्ण देखने के लिए कुछ आगे पीछे करना पड़ता है। कहीं नारी है तो नारी लिखना पड़ता है। तो इसलिए का क्षति लाभ जून धनु तोरे, जून माने जीर्ण, जीर्ण माने पुराना। अरे पुराना धनुष था, टूट गया, उसके टूटने से न कोई लाभ हुआ न कोई हानि हुई, बेकार में आप चिल्ला रहे हैं, प्रलाप कर रहे हैं। का क्षति लाभ जून धनु तोरे।
अरे देखा, अब संकेत भी कर दिया कि तुम समझ नहीं पाए अभी तक, भगवान राम स्वयं बता गए हैं कि मैंने धनुष तोड़ा है, लेकिन उनकी भाषा थी, अब लक्ष्मण की अपनी भाषा है। देखा राम नयन के भोरे, अरे भोली भाली आंखों से, सीधी तिरछी निगाहों से भगवान राम ने धनुष की ओर निहारा। और जब निहारा, कई लोग इतने समझदार होते हैं, इतने अच्छे होते हैं कि आंख के इशारे से ही वो मान जाया करते हैं। नेत्रों का इशारा बहुत बड़ा इशारा होता है। घरों में देखते हो ना, मेहमान आया हुआ है, माँ बेटी एक साथ बैठी हुई है और माँ धीरज से अपने पैर के अंगूठे से बेटी का पैर दबाती है, बेटी समझ जाती है कि यहाँ से उठकर चाय बनाने जाना है। ये आँख का इशारा है। जितनी बात हम मौन से कह देते हैं तो कहते देखा राम नयन के भोरे, अरे ज्यों ही राम ने अपने भोले भाले रूप में इस धनुष की ओर देखा, राम की आज्ञा मानकर हुआ क्या, अरे छुअत टूट रघुपत ही न दोषु, छुअत टूट, छूते ही टूट गया ये तो। पता नहीं कैसे लोग कहते हैं बड़ा शक्तिशाली था, बड़ा धनु तेज था, अरे छुअत टूट, इनमें मेहनत भी नहीं करनी पड़ी राम को। ये भी देखिए, सामने वाले को उसकी गरिमा को नष्ट करने का इससे बड़ा उदाहरण नहीं हो सकता। उसकी विशालता को आप लघुता में बदल दीजिए। बोले छुअत टूट, अरे छूते ही टूट गया। अब जब छूते ही टूट गया, बोले रघुपत ही न दोषु, रघुपति ही भगवान रघुपति राम का कोई दोष नहीं है। अरे दोष तो तब हो जब उन्होंने जानबूझ करके तोड़ा हो, इसलिए छुअत टूट रघुपति ही न दोषु, और मुनि बिनु काज करिय कतरोसु। मुनि, हे ऋषिवर, हे परशुराम जी, यहां मुनि हैं, बिनु काज, बिना काम के, बिना मतलब के, व्यर्थ में करिय कर रहे हो, कत माने क्यों, रोसु रोस गुस्सा, बिना मतलब में चिल्ला रहे हो, बिना मतलब में गुस्सा कर रहे हो। ये कोई बहुत बड़ा पुराना धनुष था, टूट गया, टूटने में भी किसी ने जानबूझकर नहीं तोड़ा। छुअत टूट रघुपत ही न दोषु, मुनि बिनु काज करिए कत रोसु। हे मुनि, बिना व्यर्थ में, व्यर्थ में ही आप चिल्ला रहे हो, परेशान हो रहे हो, दुखी हो रहे हो, जबकि इसमें दुखी होने जैसी कोई बात नहीं है। मैं समझता हूं स्पष्ट हो गया होगा। वो अब परशुराम जी को और गुस्सा आ गया। साथियों ध्यान रखिएगा, चौपाई छंद चल रहा है, मैंने कहा था अंत में दोहा आएगा, हो सकता है परीक्षा में केवल दोहा ही आ जाए। ये आपको देखने में, पढ़ने में अलग समझ में आता है। दोहे में चार चरण होते हैं, मैंने कल बताया था, आज मैं चर्चा करूंगा। आगे देखते हैं फिर। तो अवधी भाषा है, कल बता दी थी, अवधि नहीं लिखना है। चौपाई और दोहा दो छंद मैंने यहाँ दोनों लिख दिए हैं, लेकिन परीक्षा में जो छंद आया हो आप उसकी चर्चा करेंगे। दोहे तो टोटल हमारे ख्याल में छः छः हैं, चौपाइयाँ सब हैं। अब क्या हुआ, मुनि बिनु काज करी कत रोसु, तो परशुराम जी कहते हैं बोले चितय परसु की ओरा। परशुराम कहा जाता है, उनके हाथ में एक फरसा, उनका अस्त्र था, शस्त्र था।
परशुराम जी आठ कलाओं के अवतार थे, ऐसी मान्यता है। भगवान राम बारह कलाओं के अवतार थे। परशुराम जान नहीं पाए थे कि भगवान राम ने अवतार ले लिया है। और पहले परशुराम का नाम भी कुछ लोग कहते हैं, कई पुस्तकें बताती हैं, इनका राम नाम था। राम ही बनकर के विचरण करते थे, भगवान शंकर की उपासना करते थे। एक बार पार्वती ने उन्हें आदेश दिया था कि ये लोग जो आतताई हैं, जो ईश्वर के काम में विघ्न डालने वाले हैं, उनका वध करने की तुम्हें मैं अनुमति प्रदान करती हूँ। आज से ये फरसा तुम्हारे साथ रहेगा और तुम्हारा नाम परशुराम होगा। जैसे चक्रधर कृष्ण कह दिया, मुरलीधर कह दिया, तो फरसा होने के कारण उनका नाम परशुराम पड़ गया था। तो बोले चितय, अपने फरसे की ओर देखा, बोले चितय, दृष्टि डाली, बोले चितय परसु की ओरा, अपने फरसे को दिखाकर उसकी ओर निगाह, देखो लक्ष्मण, बोले चितय परसु की ओरा, क्या बोले? रे सठ सुने हूँ स्वभाव न मोरा, रे सठ हे दुष्ट। ये जो सठ शब्द है वो गाली है एक प्रकार की। बड़ा अब अब देखिए, लक्ष्मण अभी तक गुस्सा में नहीं आ रहे हैं, सामने वाला गुस्सा होता चला जा रहा है, उसकी क्रोध बढ़ता चला जा रहा है। रे सठ अपने फरसे को दिखाकर बोले, रे सठ सुने हूं, तुमने सुना नहीं है क्या? बोले क्या? बोले स्वभाव न मोरा, तुमने मेरा स्वभाव नहीं सुना आज तक। हे लक्ष्मण, मैं कौन हूं, मुझे जानते नहीं हो, मेरे क्रोध का तुम्हें कुछ भी पता नहीं है क्या? क्यों मुझसे इस तरह की बातें करते चले जा रहे हो? और उन्होंने कहा नहीं मुझे कुछ नहीं पता। बोले बालक बोली बधऊं नहीं तो ही, बालक बोली, अरे मैं जानता हूं तुम बच्चे हो, चौदह पंद्रह साल के हो, किशोर हो, बालक बोली बधऊं नहीं तो ही, मैं तेरा वध नहीं कर रहा हूं। अब तक तुम्हारी जगह कोई युवक होता, अब तक तुम्हारी जगह कोई प्रौढ़ होता, कोई राजा होता, तो अब तक उसकी हत्या हो गई होती। बालक बोली, बालक जान करके, बच्चा जान करके तुम्हें छोड़ रहा हूं, अरे बधऊं नहीं तो ही। और इस बात का मैं झूठ नहीं कह रहा, मिथ्या भाषण नहीं कर रहा हूं। अगर मेरे क्रोध को नहीं जानते तो तुम अपने गुरु विश्वामित्र जी, जिनके साथ बैठे हुए हो, जिनके साथ आए हुए हो, केवल मुनि जड़ जान ही मोही, केवल मुनि, यहां मुनि जो है विश्वामित्र के लिए कहा गया है, केवल मुनि, हे जड़ बालक, ये जड़ शब्द ध्यान रखिएगा, हे मुनि, केवल मुनि ही जान ही मोही, मुझे जानते हैं, मेरा इतिहास पूछ लो, मेरी तमाम घटनाएं पूछ लो, मैंने क्या क्या किया है, कितना क्रोधी हूं, ये सब उनसे पूछ सकते हो, उन्हें मेरे बारे में भली भांति पता है। अगर मैं तुझे आज छोड़ रहा हूं तो उस छोड़ने का कारण केवल और केवल एक है, तुम बच्चे हो और बच्चों पर निरपराध होते हैं, बच्चे समझदार नहीं होते हैं, इसलिए उनको माफ़ करना चाहिए। ये सोच करके अब अब उन्होंने कहा, मेरे मुझे केवल विश्वामित्र जी जानते हैं, जरा मैं भी कुछ बता देता हूं। अपने आप अपनी प्रशंसा करने लगे, बोले बाल ब्रह्मचारी, मैं बाल ब्रह्मचारी हूं। शक्ति का संचय करने के लिए ब्रह्मचर्य जीवन व्यतीत करना पड़ता है। बोले बाल ब्रह्मचारी, मैं बाल ब्रह्मचारी हूं, अविवाहित हूं, संत हूं, तपस्वी हूं, वीर हूं, बाल ब्रह्मचारी और अति कोही, कोही माने क्रोधी, मैं अत्यंत क्रोधी हूं, बाल ब्रह्मचारी हूं, अत्यंत क्रोधी हूं। और एक बात, हमारा विशेषण देखिए, अपनी बात बताते हैं, बोले विश्वविदित क्षत्रिय कुलद्रोही। विश्वविदित सारे संसार में व्याप्त है, विख्यात है, विश्वविदित, सारा विश्व जानता है, धरती का कोना कोना जानता है कि परशुराम क्रोधी हैं। किसका? और क्रोधी भी, और परशुराम जी द्रोही भी किसके हैं? विश्वविदित क्षत्रिय कुल, क्षत्रियों का जो वंश है, ठाकुरों का जो वंश है, क्योंकि राजाओं को मारा करते थे, है ना। विश्वविदित क्षत्रिय कुल द्रोही, क्षत्रियों के कुल के परिवार के द्रोही दुश्मन हैं, ये सबको पता है। अप्रत्यक्ष रूप से परशुराम जी ने कह दिया, हे लक्ष्मण तुम क्षत्रिय हो और मैं क्षत्रियों के कुल का द्रोही हूं। बस समझ लो इतना मतलब, इससे अधिक और क्या कहूं। विश्वविदित क्षत्रिय कुलद्रोही, और अब उसका प्रमाण देता हूं। परशुराम जी आगे कहते हैं, भुजबल भूमि भूप बिनु कीन्ही, अनुप्रास आ रहा है कई जगह, देखते चलिएगा। भुजबल, अरे मैंने अपनी भुजाओं के बल पर किसी का साथ नहीं लिया, किसी का सहारा नहीं लिया, कोई फौज नहीं बुलाई। भुजबल भूमि, इस भूमि को, इस धरती को भूप बिनु कीन्ही, भूप माने राजा। ध्यान रखिएगा, जब दो राज्यों में युद्ध होता है, जो राजा मार डाला जाए या राजा बंदी बना लिया जाए, राजा रहित धरती हो जाती है, उस पर कब्जा हो जाता है। मैंने भी इस धरती को भुजबल भूमि भूप बिनु कीनी, बिना राजाओं के धरती को कर दिया। कहने का मतलब ये, मैंने अनस असंख्य भूपों को मार डाला, हत्या कर दी उनकी। ये मेरी विश, क्योंकि क्षत्रिय, राजा क्षत्रिय हुआ करते थे, राज्य करने का काम क्षत्रियों का था। तो भुजबल भूमि भूप बिनु कीनी, मैंने अपनी भुजाओं के बल पर इस धरती को राजा के, राम ही भूपति है, राजा को भूपति कहा जाता है, भू का पति है, और अगर भू मर गया तो बेकार है। भू पर राज्य करने वाला राजा ही जब पति मर जाए, धरती अनाथ हो जाती है। तो भुजबल भूमि भूप बिनु कीनी, और वो धरती, मैं राजाओं को मार डालता था, क्षत्रियों को मार डालता था, उनकी हत्या करने के बाद मैं क्या करता था, विपुल बार, अनेक बार, एक बार की बात नहीं कर रहा हूं, एक बार तो संयोग भी हो जाता है, संयोग था, मगर अनेक बार बोले विपुल बार महिदेवन दीन्ही, विपुल बार, अरे अनेकों बार मैंने इस धरती को राजाओं से पृथक करके, राजाओं की हत्या करके उस जमीन को, उस धरती को, उस राज्य को महिदेवन दीन्ही, महिदेव कहते हैं इस धरती का देवता ब्राह्मणों को माना गया था। हम इसमें नहीं जाएंगे, कभी चर्चा करेंगे ब्राह्मण कौन है, क्षत्रिय कौन है, वैश्य शूद्र है, वैश्य कौन है, शूद्र कौन है, तब बताएंगे। विपुल बार महिदेवन दीन्ही, महिदेव का अर्थ ब्राह्मण है। मैंने तमाम बार क्षत्रियों से राज्य छीन करके, उनकी हत्या करके ब्राह्मणों को राजा बनाया है। ये बात सारा संसार जानता है, विश्व विदित है। मैं बाल ब्रह्मचारी हूँ। अब परशुराम जी ने क्या क्या कहा, मैं विश्व विदित है कि बाल ब्रह्मचारी हूँ, अत्यंत क्रोधी हूँ, क्षत्रिय कुल का द्रोही हूँ, अनेक बार मैंने राजाओं का वध करके जमीन ब्राह्मणों को सौंप दी है। बीच बीच में प्रश्न आते हैं आगे। सहस बाहु भुज छेदनिहारा और परसु बिलोकी महीप कुमारा। हे महीप कुमार, कुछ जगह महीश कुमार लिखा हुआ है, दोनों अर्थ एक ही बात चलेंगे। महीश का भी मतलब राजा होता है, महीप का मतलब भी राजा होता है। परसु बिलोकी, हे महीप कुमार, हे राजकुमार, हे लक्ष्मण, परस महीप कुमार परसु बिलोकी, मेरा इस फरसे को देखो। बिलोक माने देखो, ये फरसा मेरा देखो। कौन सा फरसा? सहस्रबाहु, कल बात की थी सहस्राबाहु की, हजार भुजाओं वाले सहस्राबाहु विश्व विजेता जो था, उसको भी मैंने जब मारा था। सहस्रबाहु भुज, उसकी हजार भुजाओं को छेदन हारा, छेदन हारे मतलब काटने वाला। अरे इसी फरसे ने सहस्त्राबाहु जैसे राक्षस की, सहस्त्राबाहु जैसे व्यक्ति की, राजा की हत्या की थी, हजार भुजाएं काट डाली थी। ये पर्चा उस बात का साक्षी है। अरे मेरे इस फरसे को देखो, हजार भुजाएं वाला जब मेरे सामने इस फरसे के समक्ष नहीं बचा तो तुम क्या चीज हो। सहस बाहु भुज छेदन हारा, परस विलोक महीप कुमारा। मेरे फरसे को देखो। ये थी चौपाइयां। अब दोहा आ जाता है आगे। मातु पितहि जन सोच बस, और करसी महीष किशोर, और गर्भन के अर्भक दलन, परस मोर अति घोर। अपने फरसे की प्रशंसा करते हुए कहते हैं, मातु पितहि जन सोच बस, अरे अपने माता पिता के लिए सोच करो, चिंता करो। अप्रत्यक्ष रूप से कहने का मतलब ये, अगर तेरी हत्या हो जाएगी तो माता पिता तड़फने लगेंगे, जिनके सामने उनके जवान पुत्र को मार दिया जाए, किशोर पुत्र को मार दिया जाए, अबोध बच्चे को मार दिया जाए, तो उस माता पिता का क्या होगा। मातु पिता ही जनी सोच बस, माता पिता की चिंता करो, हैं करेसी महीप किशोर, अपने माता के चिंता नहीं करते, तुम यहां जबान लड़ा रहे हो, उल्टा सीधा बोल रहे हो, हे महीश किशोर उनकी चिंता करो, क्योंकि गर्भन के अर्भक दलन, हमारा ये फरसा किसी को बख्शता नहीं है, किसी को छोड़ता नहीं है। बोले गर्भन के अर्भक दलन, गर्भक गर्भन के, गर्भ कहते हैं, बच्चा जब मैंने तो इतनी तमाम स्त्रियों को मारा है, गर्भ में जिनके बच्चे थे मैंने उनको भी मार डाला। गर्भन के अर्भक दलन, अरे गर्भ में पल रहे शिशु, पेट में जिस महिलाओं के बच्चा था, जब मेरा ये फरसा चलता है तमाम स्त्री पुरुष मारे जाते हैं। तो कहते हैं गर्भन के अर्भक बच्चे को दलन, दलने वाला, काटने वाला, माने गर्भस्थ शिशु को भी इस फरसे ने छोड़ा नहीं है, है ना साथियों। परशुराम और लक्ष्मण का बड़ा भीषण संवाद हुआ था। आज भी रामलीला होती है और परशुराम जी के उस संचाल चर्चाएं देखती, बहुत लोग देखने जाते हैं परशुराम लक्ष्मण संवाद, बड़ा दो तीन घंटे तक संवाद चलता है। कहीं परशुराम तेज पड़ते हैं, कहीं लक्ष्मण तेज पड़ते हैं। तो परशुराम की विशेषता थी कि उनका फरसा तमाम गर्भस्थ शिशुओं को ही मार डालता था। पर एक मुझे के कोई छंद एक याद है कि उस समय परशुराम जी कहते हैं कि हे लक्ष्मण, धनु की टंकोर सो महेंद्राचल हिल जात। ध्यान दीजिएगा, धनु की टंकोर, अगर मैं एक बार धनुष खींच देता हूं, धनु की टंकोर सो अरे महेंद्राचल हिल जात, महेंद्राचल पर्वत भी हिलने लगता है। धनु की टंकोर सो महेंद्राचल हिल जात, दिग्गज दिगंत दिगपाल कप जाते हैं। बड़े बड़े दिशाओं के हाथी और राजा भी कांप जाते हैं। अरे वक्र दृष्टि हेरे से, जरा समय तिरछी निगाह कर दूं, अरे वक्र दृष्टि हेरे से सुरेशहु सहम जात, सुरेश देवताओं के देवता इंद्र भी सहम जात, डर जात शेष, शेषनाग भी डर जाता है, जिसकी धरती जिसकी पीठ पर है, फन पर है, डर जात शेष और दिनेश घबराते हैं। दिनेश माने सूर्य भी घबरा जाते हैं। लखन, अब ये बात आ रही है यहां पर, लखन कर को कुठार जो फड़क जात, अगर हमारे हाथ का एक कुठारा फड़क जाता है, लखन कर को कुठार जो फड़क जात, तो नृपति नवेलिन के गर्भ गिर जाते हैं। जो नौ बौद्ध हुए हैं उनके गर्भ में पल रहे शिशु भी गिर जाया करते हैं। मेरी धनुष की टंकार से वो पदच्युत हो जाया करती हैं, अर्थात वो बच्चा उनका गर्भ से पात हो जाता है, गर्भ से गिर जाता है, उनका अबॉर्शन हो जाता है गर्भ। तो कहते हैं धनु की टंकोर सो महेंद्राचल हिलजात, दिग्गज दिगंत दिगपाल कप जाते हैं। अरे वक्र दृष्टि हेरे से सुरेशहु सहम जात, डर जात शेष और दिनेश घबराते हैं। लखन कर को कुठार जो फड़क जात, नृपति नवेलिन के गर्भ गिर जाते हैं। और तान जाओ धनुबान तो आए स्वान स्यारन की, खाए खाए मांस चील काग इठलाते हैं। कौए प्रसन्न होते हैं कि तमामों को मार डालता हूँ, तमाम मरे पड़े रहते हैं। वो मांस कहने का आशय ये था परशुराम का अपना द्वारा अपनी प्रशंसा।
अवधि भाषा है, अनुप्रास अलंकार विशेष रूप से विद्यमान है, वीर रस है, ओज गुण है, वीरता की बातें हैं और बढ़िया संवाद है। एक और शांति का भाव है, एक और वीरता का भाव है और शांति में वीरता का अद्भुत समन्वय किया गया है। एक और लक्ष्मण है, एक और परशुराम है, आगे बात चलेगी, एक और ब्राह्मण है, एक और क्षत्रिय है और इन दोनों का आपस में किस प्रकार का होगा। और आप आज की कथा को, आज के प्रसंग को यहीं पर समाप्त करता हूँ। जय श्री राम।